जिस तरह हर पतन जानती है कि आखिर उसको खाक हो जाना है पर इससे पहले उसको उचाईयों को चू कर दिखाना है बिल्कुल इसी तरह हम भी जानते हैं कि एक दिन हम खतम हो जाएंगे पर फरक इस बात से पढ़ता है कि उस दिन के आने से पहले हम कितना उचा उड़ पाते हैं अक्सर जब चनौतियां हमारे सामने आती हैं तो उनसे लड़ते लड़ते होंसले पस्त होने लगते हैं हम खुद में हारा हुआ महसूस करते हैं हमें लगने लगता है कि हम कुछ नहीं कर सकते हैं कुछ बड़ा हासिल नहीं कर सकते हैं पर ऐसे समय में हम ये भूल जाते हैं कि वो इंसान ही है जिसने चांद को फते किया है, वो इंसान ही है जिसने बड़े से बड़ा इतिहास रचा है, वो इंसान ही है जिसके पास सपने देखने और उनको पूरा करने का हुनर है, हाँ, हम सब में काबिलियत है उचा उठने की, पतंग की तरह हवा में लहराने की पस जरूरत है तो उस चनून और जोश की थोड़े पागलपन और थोड़े होश की जिसके बूते हर चनौती से लड़ा जा सकता है उनसे उपर उठकर आसमान को छुआ जा सकता है हाँ जानता हूँ कि इस उड़ान का सफर ना ही आसान है और ना ही चोटा है पर अगर सची मेहनत, सची लगन और मजबूत होसलों के साथ काम किया जाए तो ये सब मुमकिम है आप ये सोचो कि हर पंची पंक लिए होता है पर बारिश होने पर जहां सभी पंची किसी पेड़ का सहारा लेते हैं वही बाज बादलों के ऊपर उड़ता है आप में भी वो काबिलियत है कि आप अपने होंसलों के पंकों के सहारे चनौतियों की बारिश से लड़कर परिशानियों के बादलों को चीर कर उनके ऊपर उड़ सकते हो जिंदगी में उचा उच्छा उठ सकते हो हर सफल इंसान ने जिसने कुछ बड़ा किया है उसने अपने सामने आई चनौतियों से लड़कर अपने होंसलों के दम पर वो मुकाम हासिल किया है कि दुनिया उन्हें आज भी याद करती है उन सभी के रास्तों में बड़ी मुश्किलें थी पर वो उन मुश्किलों से डरे नहीं उन परिशानियों से दब कर नहीं रहे बलकि उन से उपर उठे और ऐसा उड़े ऐसा उड़े कि फिर किसी के लिए भी उनको रोक पाना मुश्किल हो गया आपको भी अगर आगे बढ़ना है पतंग की तरह उपर उठना है तो अपने हॉंसलों को मजबूत करना होगा जब भी हॉंसले कमजोर होने लगें तो ये याद रखना कि हॉंसला होगा तो ही हिम्मत बढ़ेगी हॉंसला होगा तो ही मेहनत करने का जोश होगा हॉंसला होगा तो ही आगे बढ़ोगे हॉंसला होगा तो ही इत्हास रचोगे जब भी हौंसले कमजोर हो तो ये याद रखना कि जिन्दगी में भले ही सौध दुख आए पर उनसे बिना डरे, बिना रुके, बिना थमे, बस बढ़ते रहना होगा एक दिन मेहनत जरूर रंग लाएगी, हमारी कामयाबी की पतंग भी हवा में जरूर लहराएगी all the best